हेलो स्टूडेंट्स, जोहार। आइज हमरे पढ़ब सरफुल कहनी कर समीक्षा और उकर विशेषता। सरफुल कहनी ट्वेल्व इलेक्टिव कोर्स कर किताब टोंगरी और पझरा गद्य पद्य संग्रह भाग दो में संकलित है। इकर लेखक डॉक्टर इकर लेखक स्वर्गीय प्रफुल्ल कुमार राय हैं। तो आओ पढ़ब हमरे कहनी सरफुल कर समीक्षा और संगे संगे उकर विशेषता। सरफुल कहनी आधुनिक नागपुरी कर महान साहित्यकार स्वर्गीय प्रफुल्ल कुमार राय कर लिखल कहनी है। प्रफुल्ल दा कर नागपुरी भाषा कर विकास में बहुत बड़ योगदान है। कहनी, कविता, गीत, लेख, निबंध, नाटक, उपन्यास, समीक्षा, संस्मरण साहित्य कर सौ विधा में प्रफुल्ल दा लिख हैं और नागपुरी साहित्य कर भंडार के समृद्ध कईर हैं। सांप्रदायिक सौहार्द उपरे लिखल उनकर कहनी सरफुल झारखंडी समरसता के दिखाएला। कहनी कर मूल पात्र सरफुल है जेकर नाव से कहनी लिखल जाहे। सरफुल गांव कर सीधा साधा गरीब आदमी है जे कि मनिहारी दुकान राइख है। आपन लदनी घोड़ी उपरे डिब्बी डोरी संगे दुकान कर सामान लाद के बाजार बाजार बुलेला। बाजार उढ़रे तले छपरी में रांधे खाए। जहाँ बाजार लागत रहे उ गांव में एक दुई दिन उ रहत रहे। सरफुल बड़ा बुधिगर रहे। उ गहकी के चिन्हत रहे कि के उकर सामान किनी। उके बेचे गुण हो आवत रहे। बाबा साहेब, हजूर अली, गरीब परवर जैसन आदर सूचक शब्द उकर आगा मुँह में रहे। आपन निहुरल बोली और व्यवहार से गहकी के खुश कर देवत रहे। जैसन राजा कर दरबार में दरबारी निहुरल रहेला ओहे नियर गहकी ठिना सरफुल निहुरल रहत रहे। सरफुल आपन गोइठ में आपन के गंवार देखाए और गहकी के खूब जानकार।
सरफूल कहनी चरित्र प्रधान कहनी है, जेकर में दुई गो पात्र हैं, सरफूल और लक्ष्मण बाबू। सरफूल मुसलमान है और लक्ष्मण बाबू हिंदू। हिंदू मुस्लिम कर आपसी भाईचारा और एकता झारखंडी समाज में शुरुए से बनल है। लेखक ई कहानी में उखें मजबूत करे कोशिश कई हैं। लक्ष्मण बाबू गांव कर गंझू परिवार से आवेना, जिनके खाए खियाए पिंधे ओढ़े कर बड़ा शौक रहे। भले उनकर कोई कमाई कर साधन नहीं रहे। ऋण बरीन कर के इतना डूब जाए रहे उकर में कि दिन रात घोखनी में हो पड़ल रहत रहे, मुदा शौक में कोनो कमी नहीं होवत रहे। रिझवार और रसिका बरन कर आदमी रहें लक्ष्मण बाबू। ऊ बेरा पढ़े लिखे बटे ध्यान नहीं देवल जात रहे। लक्ष्मण बाबू कैथी में चिट्ठी चपाटी पढ़ लेवत रहें। ऊ अलंग में उनकर खूब नाम रहे। जतरा सेंदरा में आपन खोढ़ा लेवत रहें। उनकर हाथ के कचिया चाबत रहे। शौक पूरा करे के लिए एक पाव खेत के बेच देवत रहें और ऊ कचिया से इस तक सामान, सौदा पाती, लुगा फटा, घर बार कर सामान, सौंदर्य प्रसाधन, फीता कांटा, स्नो पाउडर, अतर फुलेल, अंग्रेजी जूता, हैट, हाफ पैंट, सोना रंग फ्रेम लागल चश्मा सब कीन के आनत रहे। संगे संगे एहो देखाए के ले कि ऊ कतना पढ़ल लिखल हैं, किताब पोथियों कीन के लानत रहे। खाए के लिए मांस मछली दूध घी तो होबे करत रहे। तले बिहाने बिहान बाहरे कर बैठका में नवा किनल दरी के डिसाए के सुरती, चूना कराट, बीड़ी, सलाई और हुक्का राख देवत रहे। पारा पारी उकर सेवन करत रहे और किनल किताब मन के पढ़े के दिखावा करत रहे। मुड़ में टोपी खपाए के चश्मा लगाए के बैठ जात रहे। देख के डहर हिठवैया अचरज में पड़ जाए कि कतना गुनगर आदमी है। सरफूल उनकर ठिनावेला तले लक्ष्मण बाबू उके हनुमान चालीसा कर पाठ कर के सुनाए ना। पक्का मुसलमान सरफूल बड़ा श्रद्धा से उके सुनेला।
भक्ति भाव से हे भगवान या अल्लाह परवरदिगार हूँ करत रहेला। बेगर नहाले धोले हनुमान चालीसा कर पाठ करे ना सर लक्ष्मण बाबू और दाढ़ी राखे वाला मुसलमान सरफुल के सुनेला। प्रीत कर भाव से दुयो सराबोर, हिंदू मुस्लिम एकता कर प्रतीक दुयो बन रहे। लक्ष्मण बाबू सरफुल से कहे ना, एसो कर तजिया हम एते ही झकझकाल बनवाब कि देखवैया देखते रह जावें। तले कतना गीत मन हो के सुनाए ना लक्ष्मण बाबू। सरफुल में धीरज खूब रहे। उके कोनो गीत गजल चाहे पाठ से कोनो सरोकार नहीं रहे। उके तो सरोकार रहे आपन मनिहारी सामान बेचे से, जेकर से उकर परिवार पोसात रहे। आपन मीठा बोली और बुद्धि से लक्ष्मण बाबू के उ पटाए लेवेला और आपन सामान बेचेला। सरफुल कहनी कर शुरुआत लक्ष्मण बाबू कर चरित्र चित्रण से होवेला, जे कि कुछो हो जाओ आपन सबक पूरा करे ले एक पाव खेत को हो बेच देवत रहे, भले कमाई कुछो नहीं रहे, मुदा उनके भविष्य कर कोई चिंता नहीं रहे। झूठा दिखावा करे के लिए उ कुछो करे के लिए तैयार रहत रहे। सरफुल उनकर ई रूप के चिन्हत रहे। बड़ा बुद्धिमानी से निहोर के उनकर सब पाठ गीत श्रद्धा से सुन के आपन सामान उनके बेच लेवत रहे। काले कि उकर चिंता आपन परिवार कर पेट पोसे के रहे। सरफुल कहनी कर संवाद एकदम सटीक है, पात्र कर अनुसार है और एकदम ठेठ नागपुरी में है। शैली तो इतना बेजोड़ है कि पढ़वैया के बांध के राखेला और कहनी कर आखिरी तक पढ़े की इच्छा बनल रहेला। प्रफुल्लदा कहनी में मुहावरा कहवत कर हों बड़ा सुंदर प्रयोग कईर हैं, जैसे कि न उधो कर लेना न माधो कर देना, बड़ बड़ुआओं कर का कोनो पोंछ रहेला और भूंजल मछरी दहे चल गेल। ये सब कहावत कर प्रयोग कईर हैं। कहनी कर मांग कर अनुसार उर्दू अंग्रेजी शब्द कर हों प्रयोग करल जा है। कुल मिलाए के सरफुल कहनी बड़ा रोचक है, एकता और सद्भावना कर अद्भुत मिसाल है, जे कि आज कर समय कर मांग है।
समाज देश खातिर ये बहुत जरूरी है आपसी एकता और सांप्रदायिक सौहार्द। तो आज हमरे जान ली सरफूल कहनी कर समीक्षा और संगे संगे कहनी कर मूल विशेषता। तो आज ले इतने, धन्यवाद।